Chanakya के बारे में ये बहुत लोग कहते हैं कि वो पुराने ज़माने के सबसे तेज़ पॉलिटिशियन थे। वो चीफ एडवाइज़र और प्राइम मिनिस्टर थे चंद्रगुप्त मौर्य के एम्पायर के। तो आज हम लोग उनके नाइन पावरफुल लाइफ लेसन्स के बारे में बात करेंगे, जिसको बुक Chanakya Niti में लिखा गया है। अब मैं इन पॉइंट्स को आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा और आज के ज़माने के हिसाब से मैं इनको रेलेवेंट बनाऊँगा। और हाँ, मेरा एक बहुत इंपॉर्टेंट नोट है इस वीडियो के एंड में, जो थोड़े कॉन्ट्रोवर्शियल व्यूज़ थे Chanakya के बारे में, तो ज़रूर इस वीडियो को एंड तक दें। तो पहला पॉइंट है कि कभी किसी को अपने अच्छे इंटेंशंस, अपने गोल्स किसी को बताना नहीं चाहिए और उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए जैसे कोई खुफिया मंत्र हो, और इनके ऊपर काम भी करना चाहिए बगैर किसी शोर शराबे के और बगैर किसी को बताए हुए। अब मुझे सबसे ज़्यादा सरप्राइज इस पॉइंट को पढ़ के ये हुआ कि आजकल के ज़माने में साइकोलॉजिस्ट ने यही चीज़ डिस्कवर करी है और Chanakya को उस ज़माने से ये चीज़ पता थी। तो एक्चुअली में होता ही है, जब भी आप लोगों को अपने गोल्स के बारे में बताते हैं, चांसेस आपके कम हो जाते हैं कि आप वो गोल अचीव करेंगे। ये इसलिए क्योंकि हमारा दिमाग एक केमिकल बनाता है जिसको बोलते हैं डोपामीन। तो जब भी हम लोग दूसरे लोगों को अपने गोल्स बता देते हैं और हर कोई हम लोगों को कॉन्ग्रेचुलेट करने लगता है और लोग बोलते हैं कि वाह क्या गोल तुमने सेट किया है, इसकी वजह से हम लोगों का दिमाग डोपामीन रिलीज करता है। और जब हम लोग खुश हो जाते हैं तो हम लोगों का दिमाग सोचता है कि यार काम तो हो गया, अब और क्या करने की ज़रूरत है, और उसी हिसाब से हम लोगों का मोटिवेशन कम हो जाता है। अब एक और चीज़ हो सकती है कि आप लोगों को अपना गोल बताएँ और वो लोग आपकी तरफ नेगेटिव बोलें कि यार तुम नहीं अचीव कर पाओगे ये गोल, या तुम इतनी मेहनत कहाँ कर पाओगे। अब इसकी वजह से आपके थॉट्स और नेगेटिव हो सकते हैं और आपको लगेगा कि आप सही में ये गोल्स नहीं अचीव कर सकते हैं। तो चाहे इन दोनों में से जो भी हो, ये दोनों आपके गोल्स अचीव करने से आपको दूर करेंगे। तो जब आप अपने गोल किसी को नहीं बताते हैं तो आप इस तरीके से सोचिए कि आप अपने अंदर एनर्जी की एक बलून बना रहे हैं। जितना आप पॉजिटिव थॉट सोचेंगे, जितना आपके अंदर अपने ऊपर विश्वास होगा, उतना आप इस बलून को बढ़ाते जा रहे हैं, उतनी हवा आप इस गुब्बारे में भरते जा रहे हैं। लेकिन जितना आप दूसरे लोगों को अपने गोल्स के बारे में बताएँगे, उतनी हवा आप इस बलून से निकाल रहे हैं। दूसरा पॉइंट है कि छोटी-छोटी बूंदों को मिला के ही पूरे जग में पानी भर जाता है। इसी तरीके से नॉलेज और पैसा भी हम कलेक्ट कर सकते हैं। अब अगर हम लोग इसको आजकल के ज़माने में समझने की कोशिश करें तो एक चीज़ बोली जाती है जिसको कहते हैं कंपाउंड इफेक्ट। अगर आप थोड़ा बहुत भी हर रोज़ सीख लें तो आपके अंदर धीरे-धीरे इतनी ज़्यादा नॉलेज हो जाएगी जो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। इसी तरीके से पैसा भी कंपाउंड करता है। तो जैसा कि आप इस ग्राफ में देख सकते हैं, आप इस पीरियड के एंड होने के टाइम आपकी नॉलेज कुछ ज़्यादा ही तेज़ बढ़ती है, जितनी तेज़ शुरू में नहीं बढ़ती है।
इसी तरीके से नॉलेज भी कंपाउंड करती है। अगर आप एक एजुकेशनल वीडियो देख लें यूट्यूब पे या एक नॉलेज वाली बुक पढ़ लें तो आपके पास थोड़ी बहुत नॉलेज बढ़ जाएगी सिर्फ। अगर आप दस पढ़ लें तो आपके पास थोड़ी और ज़्यादा हो जाएगी। लेकिन जब तक आप अपनी सौ ही बुक पे पहुँचेंगे, आपके पास इतनी ज़्यादा नॉलेज हो जाएगी जितना आप इमेजिन भी नहीं कर पाएंगे। तीसरा पॉइंट है कि अगर किसी को कंफर्ट चाहिए तो उसको ये सोचना बंद कर देना चाहिए कि वो कुछ सीख सकता है, लेकिन अगर उसको कुछ सही में सीखना है तब उसको कंफर्ट के पीछे नहीं भागना चाहिए। बेसिकली Chanakya हम लोगों को बोल रहे हैं कि अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो। जो भी चीज़ हमारी ज़िंदगी में सीखने लायक है वो हमें कंफर्ट जोन के बाहर ही मिलेगी। काफ़ी लोग हैं जो कहते हैं कि उनको कुछ नया सीखना है, लेकिन उनको कोई मेहनत नहीं करनी होती। तो ये पॉइंट उनके लिए बुरी न्यूज़ है, क्योंकि अगर आप अनकंफर्टेबल नहीं बनेंगे तो आप कुछ नहीं सीख पाएंगे। तो ज़रूर ये याद रखिए कि अपने आप को पुश करना चाहिए आपको, और हर चीज़ में कंफर्ट ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी आपको ऐसी चीज़ें करनी होंगी जो आपको नहीं करने का मन होगा, और कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो जाएंगे, लेकिन आराम ना होने की वजह से आपके अंदर बहुत ज़्यादा नॉलेज और विजडम आ जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट है कि आपको मैनर्स प्रिंसेस से सीखने चाहिए। अच्छी बातें बोलना आपको बड़े ज्ञानी लोगों से सीखना चाहिए। आपको झूठ बोलना जुआरी से सीखना चाहिए, और आपको धोखा देना डैश से सीखना चाहिए। अब इस डैश में Chanakya ने क्या कहा था ये मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो उसको ज़रूर देखिएगा। बेसिकली Chanakya हम लोगों को इस पॉइंट में ये बता रहे हैं कि हम लोगों को चीज़ें उन्हीं लोगों से सीखनी चाहिए जो एक्सपर्ट हों उस चीज़ में जिसको हम सीखना चाह रहे हैं। तो काफ़ी लोग ये गलती करते हैं कि वो हर किसी की एडवाइस लेने लगते हैं और इसी वजह से वो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर आपको वेट लूज़ करना है तो आपको सिर्फ उसी से एडवाइस लेनी चाहिए जिसने खुद वेट लॉस किया हो, और किसी ऐसे इंसान से नहीं जो ज़िंदगी भर पतला हो। इसी तरीके से आपको पैसे की भी एडवाइस उन्हीं लोगों से लेनी चाहिए जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा पैसे कमाए हैं। और इसीलिए मैं बुक्स का इतना बड़ा फ़ैन हूँ। कितने लोग जो एक्सपर्ट हैं अपनी फील्ड में, उन्होंने अच्छी अच्छी बुक्स लिखी हैं जो हम बहुत कम दाम में ख़रीद सकते हैं। और वही चीज़ मैं इस चैनल पे भी करना चाहता हूँ कि मैं उन्हीं लोगों की एडवाइस छोटी समरीज में बनाना चाहता हूँ ऐसे लोगों के लिए जिनके पास बुक्स पढ़ने का टाइम नहीं है। तो अगर आपने अभी तक नहीं किया ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट के बारे में मैं आपको बताता हूँ। Chanakya बेसिकली हम लोगों को बताते हैं कि आपको लोगों को कैसे कंट्रोल करना चाहिए। अगर आपको लोगों को कंट्रोल करना है तो आपको पता होना चाहिए कि उनको क्या चीज़ मोटिवेट करती है और फिर आपको उस चीज़ को उनके लिए यूज़ करना चाहिए। तो फॉर एग्जाम्पल एक लालची इंसान को आप पैसे से कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप पैसा उसके सामने रखें तो वो आपका काम करेगा। एक एरोगेंट इंसान को ये चाहिए होता है कि वो दूसरों से ज़्यादा ऊपर फील करे, वो और ज़्यादा सुपीरियर फील करे। तो अगर आप उसको ऐसा फील करा देंगे तो आप उसको जो भी चाहते हैं वो करवा सकते हैं। लेकिन एक बेवकूफ़ इंसान को कंट्रोल करने का अलग तरीका होता है। यहाँ पे Chanakya का मतलब बेवकूफ़ से ये है कि एक इंसान जिसको दुनिया के बारे में नहीं पता होता है।
तो ऐसे इंसान को अगर आप दुनिया के बारे में कोई छोटी चीज़ भी सिखाएँगे या आप कोई बहुत बड़ा भाषण देंगे तो उसको लगेगा कि अरे यार, इस इंसान ने मुझे कितना सिखा दिया है और वो समझेगा कि आप बहुत ज़्यादा ज्ञानी इंसान हैं और वो आपकी बातें मानने लगेगा। लेकिन लास्ट में Chanakya ने ये ज़रूर बोला है कि एक पढ़े लिखे इंसान को इन्फ्लुएंस करने का सबसे सही तरीका है उसको सच बताने का। क्योंकि अगर आप कोई और चीज़ ट्राई करेंगे तो उसको समझ में आ जाएगा कि आप झूठ बोल रहे हैं। इसीलिए हमारा गोल भी होना चाहिए कि जितना पढ़े लिखे हम बन सके उतना बन जाएँ, ताकि दूसरे लोग हमको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, और ये बहुत ऑब्वियस है कि हम लोग अकेले इस दुनिया में आते हैं और अकेले हम लोग जाते हैं। तो इसीलिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम लोग अपनी ज़िंदगी में कर सकते हैं, वो है कि हम लोग अपने आप को इम्प्रूव करें। किसी और के ऊपर आपको डिपेंड नहीं करना चाहिए अपनी सारी नीड्स के लिए, क्योंकि कभी ना कभी हर कोई मर जाता है या वो आगे बढ़ जाते हैं आपकी ज़िंदगी से। लेकिन आप ही एक है वो इंसान जो अपने साथ रहेगा मरते दम तक। इसीलिए जितना आप अपने ऊपर डिपेंड कर सकें, उतना अच्छा है। अब इस पॉइंट का ये मतलब नहीं कि आपको अपने आप को हर किसी से दूर कर लेना चाहिए। बस आपको ये याद रखना चाहिए कि हर चीज़ जो भी हम लोगों के पास है इस ज़िंदगी में, वो टेम्परेरी है। ये कोई बुरी या अच्छी चीज़ नहीं है, बस ये दुनिया की एक सच्चाई है। सेवेंथ पॉइंट है कि दिमाग से तेज होना ही असली पावर होती है। आप साइज़ में कितने बड़े, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। बहुत फ़ेमस कहानी है जहाँ पे चींटी एक हाथी को परेशान कर देती है उसकी नाक के अंदर घुस के। इसी तरीके से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है इस दुनिया में कि आप कितने बड़े हैं, सिर्फ़ इससे फ़र्क पड़ता है कि आपका दिमाग कितना तेज़ है। अगर आपको इस चीज़ का प्रूफ चाहिए तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं दुनिया के सबसे अमीर लोग, और उनमें से कोई भी ग्रेट खली जैसे नहीं दिखते हैं। ये इसलिए क्योंकि एक तेज दिमाग किसी भी तरह के साइज़ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डेविड एंड गोलायत भी एक बहुत फ़ेमस स्टोरी है, जहाँ पे डेविड ने गोलायत को हराया था, जो एक बहुत, जो एक बहुत बड़ा दानव था, सिर्फ़ इसलिए क्योंकि डेविड ने अपने दिमाग से सोचा था। तो ज़रूर ये याद रखिए कि आपको अपना दिमाग तेज़ रखना चाहिए, क्योंकि यही आपके लाइफ का सबसे बड़ा एसेट है। एट्थ पॉइंट है कि हर कोई एक गलती करने के बाद पछताता तो ज़रूर है, लेकिन अगर हम लोगों के पास नॉलेज पहले से होती तो हम लोगों को वो गलती करनी ही नहीं होती। अब इसीलिए मेरा मानना है कि रीडिंग इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप अगर बुक्स पढ़ेंगे तो आप बहुत जल्दी सीख सकते हैं कि दूसरे लोगों ने क्या गलतियाँ करी हैं और आप उन्हीं गलती को करना अवॉइड कर सकते हैं। जब भी आप लोगों से बात करिए जिन्होंने कोई भी इंपॉर्टेंट काम किया है, या अगर आप किसी फ़ेमस इंसान की ऑटोबायोग्राफी पढ़िए तो ज़रूर उन चीज़ों पर ध्यान दीजिएगा कि उन्होंने कौन सी गलतियाँ करी और फिर आप ये ठान लीजिएगा कि आप वो गलतियाँ नहीं करेंगे। ये कहा जाता है कि आप सिर्फ़ गलतियों से ही सीखते हैं, लेकिन वो गलतियाँ आपकी होनी ज़रूरी नहीं है। इस बात को ज़रूर ध्यान रखिएगा। और नाइन पॉइंट Chanakya एक सवाल के रूप में बोलते हैं कि जितनी भी किताबें और जितने भी स्क्रिप्चर्स हो, वो एक ऐसे इंसान की मदद कैसे कर सकता है जिसके पास खुद का कॉमन सेंस ना हो। इसी तरीके से एक अंधे आदमी के लिए आईने का भी कोई यूज़ नहीं है। Chanakya का ये मानना है कि अगर आप स्मार्ट खुद से नहीं हो और आपका खुद का कॉमन सेंस नहीं है तो जितनी भी नॉलेज आपके ऊपर फेंक दी जाए वो बेकार है। अब मेरा ये मानना है कि Chanakya यहाँ पे कॉमन सेंस की ही बात कर रहे हैं। हम सब लोगों को अपना इतना कॉमन सेंस बढ़ाना होगा ताकि हम लोग खुद से समझ पाएँ कि कैसे इस तरह की नॉलेज को अप्लाई करना है। ज़्यादातर लोग ऐसे बन जाते हैं जैसे एक बाल्टी होती है जिसमें एक छेद हो। चाहे आप उसमें जितना भी पानी डाल दें, अगर उस बाल्टी में छेद है तो उससे पानी बहता हुआ निकल जाएगा। इसीलिए आपको सीखना होगा कि आप अपने खुद के दिमाग का कैसे प्रयोग कर सकते हैं और फिर आप जितनी भी किताबें पढ़ेंगे, वो आपको और ज़्यादा मदद करेंगी। अब इस पॉइंट को याद रखिएगा, क्योंकि मैं अब अपने लास्ट नोट पे बात करना चाहता हूँ, जो है Chanakya के कॉन्ट्रोवर्शियल व्यूज़ आपको याद है इस वीडियो में मैंने एक पॉइंट में बोला था कि धोखा किससे सीखना चाहिए और मैंने आपको बताया नहीं था। तो Chanakya ने यह लिखा था कि धोखा देना आपको एक औरत से सीखना चाहिए। अब आजकल के ज़माने में तो ये ऑब्वियस बात है कि Chanakya ने एकदम गलत लिखा है और इसीलिए यहाँ पे हमको अपना कॉमन सेंस यूज़ करना होगा। हमको ये याद रखना होगा कि हर महान इंसान ने हर चीज़ के बारे में सही चीज़ नहीं बोली है और उस ज़माने में महिलाओं को इक्वल राइट्स नहीं दिए जाते थे जैसे आज हैं। तो अगर आप एक बेवकूफ़ इंसान हैं जिसका अपना कॉमन सेंस नहीं है और आप इस बुक को पढ़ते हैं तो आप सिर्फ़ दो चीज़ें सोचेंगे। या तो आप सोचेंगे कि Chanakya बहुत बुरा इंसान है क्योंकि वो औरतों के बारे में ऐसा सोचता है और मैं इस तरह के इंसान से एक भी चीज़ नहीं सीखना चाहता। या आप दूसरा चीज़ सोचेंगे जो और ज़्यादा डेंजरस है कि Chanakya तो बहुत तेज़ इंसान था मतलब कि Chanakya की बात में कुछ सच है और सही में धोखा देना औरतों से सीखना चाहिए। अब ये दोनों पोजिशन बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम है और बहुत ज़्यादा गलत है और यहीं पर आपको बीच में अपना कॉमन सेंस यूज़ करना होगा। सच्चाई कहीं बीच में है। Chanakya एक बहुत तेज़ आदमी था, जिसको politics और ज़िंदगी जीने के बारे में बहुत कुछ पता था, लेकिन वो हर चीज़ों में सही नहीं था और आजकल के हिसाब से खास करके महिलाओं के बारे में काफ़ी उनकी कही हुई चीज़ें गलत हैं। और हमारे अंदर यही विजडम होना चाहिए कि हम समझ पाएँ क्या गलत है और क्या सही है आजकल के ज़माने में। अब मैं आप लोगों को इस वीडियो में ये चीज़ ज़रूर बताना चाहता था, क्योंकि मैंने देखा है काफ़ी सारे यूट्यूबर्स इस तरह के कोट्स को इग्नोर कर देते हैं और वो आपसे ये सारे कोट्स नहीं शेयर करते हैं। और मेरा मानना है कि जब तक मैं आपको इस चीज़ के बारे में भी ना बताऊँ, आपकी नॉलेज इनकम्प्लीट रहेगी। तो मैं आशा करता हूँ कि आप ये चीज़।